नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपका मित्र स्वागत करता हूं सूर्यवंशी एकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, आशा करता हूं कि पिछले सभी वीडियो जिसको मैंने ऑडियो लेक्चर के माध्यम से बनाया था वो सभी आपने सुने होंगे और आपके वो काम में भी आए होंगे। आज का जो टॉपिक लिया है, आज हम जानने वाले हैं राजनीतिक विचारधाराओं के बारे में। राजनीतिक विचारधाराएं ऐसी जिसे आपको पढ़ के बहुत इंटरेस्ट आएगा, या कई बार आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे या किसी अन्य प्रकार की किताब पढ़ते होंगे, इतिहास पढ़ते होंगे, तब आपको कुछ शब्द बहुत परेशान करते होंगे। जैसे कि आपके सामने कभी कोई शब्द आ गया कि श्रमिक संघवाद क्या होता है या अराजकतावाद क्या होता है। इस प्रकार से अगर आपसे कोई पूछता है सामंतवादी व्यवस्था के अंदर ये वाली बातें थी तो सामंतवाद क्या होता है, उदारवाद हो गया, पूंजीवाद हो गया, या फिर एक नया टॉपिक और आता है कि प्रारंभिक samajwad क्या था। एक और शब्द आता है फेबियनवाद, तो फेबियनवाद के बारे में हम जानेंगे आज, मार्क्सवाद के बारे में, गिल्ड samajwad के बारे में, नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद से तानाशाही जुड़ी हुई है तो उसको भी समझ लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फांसीवाद के अंदर क्या था। तो इस प्रकार से ये प्रमुख राजनीतिक विचारधाराएं, जिसमें हमारा एक माओवाद भी आ जाएगा, माओवाद से निकल के मार्क्सवाद आ जाएगा, तो बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हैं, तो इन सभी को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात करते हैं फेबियनवाद की। Fabian
अब बात करते हैं फेबियनवाद एवं samajwad की। फेबियनवाद वास्तव में रोमन जो सेनापति थे, एक रोमन जनरल थे फेबियस, उनकी एक समर नीति से ये उत्पन्न हुआ है, जिसकी सफल युद्ध नीति उचित अवसर आने पर प्रतीक्षा करने तथा अनुकूल परिस्थिति आ जाने पर आक्रमण करने की एक युद्ध नीति थी। इनका कहना था कि जब तक आपके पास उचित अवसर नहीं आ जाता तब तक आप आराम कीजिए, वेट कीजिए, और जब आपको ऐसा लगता है कि परिस्थितियां आपके फेवर में हैं, आपके अनुकूल हैं, तब आप आक्रमण कर सकते हैं। इसी रणनीति के ऊपर चलते हुए 1884 में इंग्लैंड में Sidney Webb, George Bernard Shaw हो गए, एनी बेसेंट हो गई, एच सी वेल्स हो गए, इन आदि सदस्यों ने मिलकर Fabian सोसाइटी की स्थापना भी की थी। और इस सोसाइटी का जो उद्देश्य था वह उद्देश्य था समाजवादी विचारों के प्रसार द्वारा सामाजिक आर्थिक व्यवस्था के क्रमशः परिवर्तन के माध्यम से लोकतांत्रिक samajwad के लक्ष्य को प्राप्त करना। अगर इसको साधारण शब्दों में समझे तो Fabian सोसाइटी चाहती थी कि जो हमारे आर्थिक व्यवस्था है उसमें हम कुछ परिवर्तन करें। आर्थिक व्यवस्था में परिवर्तन आएगा तो इससे लोकतांत्रिक samajwad का जो हमारा लक्ष्य है हम उसको आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अब लोकतांत्रिक samajwad क्या होता है इसको आपको अलग वीडियो में समझाया गया है, आप उसमें जाके देख सकते हैं। प्रस्तावना वाले वीडियो में लोकतांत्रिक samajwad को वहाँ बहुत अच्छे से समझाया गया है।
फेबियनवादी जो विचारक थे ये ऐसे वर्ग की कटु आलोचना करते थे जो उत्तराधिकार में प्राप्त जो भूमि है एवं जो औद्योगिक पूंजी है से बिना श्रम किए अगर कोई लाभ प्राप्त करता है या उत्पादन के इन साधनों को ये विचारक जो हैं सामुदायिक हित में प्रयोग करने के पक्ष में रहते थे। ये उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति से मिले किराए को बिना अर्जित की गई आय मानते थे तथा इस प्रकार की आय के स्रोतों को बिना क्षतिपूर्ति अधिग्रहित कर उस पर संपूर्ण समाज के हित में नियंत्रण के पक्ष में रहते थे। कुल मिला के अगर बात की जाए तो ये कहते थे कि संपत्ति का संकेंद्रण नहीं होना चाहिए। पूंजीपति जिसने पूंजी निर्माण में किसी प्रकार के श्रम को नहीं किया है तो उसका उस पूंजी के लाभ पर भी कोई हक नहीं बनता। पूंजी से अगर काम मजदूरों ने किया है और उत्पादन मजदूरों ने किया है तो उसका जो लाभ है वो भी मजदूरों में बढ़ जाना चाहिए। तो फेबियनवादी विचारक इस प्रकार की बात करते थे। तो हमारे भारत में आज की तारीख में लोकतांत्रिक samajwad स्थापित है। जो व्यक्ति मजदूरी करता है और जो व्यक्ति काम करता है और जिसकी वजह से प्रॉफिट होता है तो उस व्यक्ति को उस प्रॉफिट का हिस्सा भी दिया जाता है। तो इस प्रकार की विचारधारा फेबियनवादी विचारधारा है।